आज की video me हम आपको बताने वाले हैं कि हम अपने paytm app से किसी भी सिम का मोबाइल रिचार्ज करके हम कैशबैक कैसे पा सकते हैं। तो आज की वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, एंड तक इस वीडियो को पूरा वॉच करना। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पर हमें अपने paytm app को हमें इस तरह से ओपन कर लेना है। paytm app को ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे paytm की एप्लीकेशन में यहाँ पर शो होने लगेगा। अभी यहाँ पर हमें ऊपर की साइड स्क्रॉल कर लेना और काफ़ी सारे रिचार्ज एंड बिल पेमेंट से रिलेटेड हमें यहाँ पर ऑप्शन शो होने लगेंगे। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं रिचार्ज की कैटेगरी में हमें यहाँ पर एक ऑप्शन हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा मोबाइल रिचार्ज का। तो हमें यहाँ पर अपना मोबाइल सिम का रिचार्ज करना है, तो सिंपली हमें यहाँ पर इस तरह से क्लिक कर लेना है और मोबाइल रिचार्ज का पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अभी गाइस यहाँ पर आप ऊपर की साइड जैसे ही देख सकते हैं लिखा हुआ है get two percent cashback on all recharges every time. तो यहाँ पर हर रिचार्ज पर हमें टू परसेंट का यहाँ पर कैशबैक मिलेगा। पेटीएम फर्स्ट कार्ड पर ये एप्लीकेबल है ये ऑफर। दूसरा यहाँ पर जो ऑफर आता है वो है get one thousand cashback points. अगर हम यहाँ पर कोई रिचार्ज करते हैं और come back one thousand promo code को अप्लाई करते हैं तो एक हज़ार का हमें कैशबैक पॉइंट मिल जाएगा। एक हज़ार कैशबैक पॉइंट मतलब दस रुपये का कैशबैक। अब यहाँ पर नेक्स्ट यहाँ पर जो ऑफर आता है वो है डेबिट वीज़ा कार्ड। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं get thirty rupees cashback Visa debit promo code है। तो अगर हम यहाँ पर मोबाइल रिचार्ज करते हैं और वीज़ा डेबिट कार्ड से अगर हम पेमेंट करते हैं तो हमें तीस रुपये का कैशबैक मिल जाएगा। अगला यहाँ पर जो ऑफर है वो है win a free mobile recharge win hundred percent cashback daily. तो यहाँ पर टेक it all ये प्रोमो कोड है, तो इसमें हमें हंड्रेड परसेंट कैशबैक डेली जीतने का मौका हमें मिल सकता है। और लास्ट वाला ऑफर आता है वी आई एयरटेल और जियो बी एस एन एल वाले यूजर्स के लिए। अब गाइज यहाँ पर ऊपर की साइड लिखा हुआ है एंटर नेम और मोबाइल नंबर। अब यहाँ पर हम जिस भी सिम का मोबाइल रिचार्ज करना चाहते हैं वो मोबाइल नंबर हमें यहाँ पर सिंपली एंटर कर देना है। तो गाइज जैसे ही हम अपना मोबाइल नंबर एंटर करेंगे तो ये हमें प्लान्स की कैटेगरी पर रीडायरेक्ट कर देगा। तो गाइज यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं बहुत सारे प्लान्स हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। हर कैटेगरी से रिलेटेड यहाँ पर हमें प्लान्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि popular, hero, unlimited, unlimited data, cricket plans, packs, combo. हर कैटेगरी से रिलेटेड हमें यहाँ पर पैकेज देखने को मिल जाएंगे। तो हम जितने रुपए का भी रिचार्ज करना चाहते हैं वो अमाउंट हमें यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। तो यहाँ पर जो मेरा रिचार्ज है वो मैं करने वाला हूँ एक सौ निन्यानवे रुपये का। इसमें हमें एक सौ निन्यानवे रुपये में क्या क्या मिलेगा, सत्ताईस दिन की वैलिडिटी मिलेगी और यहाँ पर एक जीबी का डाटा हमें रोज़ मिलेगा, unlimited call plus SMS. तो हमें इस तरह से यहाँ पर क्लिक कर लेना है और वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का जो हमारा प्लान है वो सेलेक्ट हो जाएगा। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सौ निन्यानवे रुपये वाला जो हमारा रिचार्ज का प्लान है वो यहाँ पर सेलेक्ट हो चुका है। अब गाइज यहाँ पर अगर हमारा मन बदल जाता है, अगर हम प्लान को चेंज करना चाहें, किसी और प्लान को रिचार्ज करना चाहें, तो हमें यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा चेंज प्लान का। तो सिंपली इस तरह से हमें चेंज प्लान कर देना है और जो भी हम प्लान रिचार्ज करना चाहें उसको हमें सिंपली सेलेक्ट कर देना होगा। तो यहाँ पर मैं जो रिचार्ज करना चाहता हूँ वो यहाँ पर मैंने इस तरह से एंटर करा, सेलेक्ट करा। अब नीचे की साइड लिखा हुआ है अप्लाई प्रोमो कोड, तो हमें यहाँ पर इस तरह से क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे जितने भी प्रोमो कोड्स हमारे पेटीएम के अकाउंट में एप्लीकेबल होंगे वो इस लिस्ट में यहाँ पर शो होने लगेंगे। तो गाइस यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं हमारे पेटीएम के अकाउंट में ये दो प्रोमो कोड एप्लीकेबल है। पहला जो प्रोमो कोड है वो है कम बैक वन थाउजेंड। तो इसमें हमें क्या बेनिफिट मिलेगा, तो अगर हम यहाँ पर एक सौ उन्नीस रुपए या फिर इससे ज्यादा का अपना मोबाइल रिचार्ज करते हैं और come back one thousand promo code को अगर हम यहाँ पर अप्लाई करते हैं तो अगली बार जब हम रिचार्ज करेंगे मोबाइल का तो हमें यहाँ पर एक हज़ार कैशबैक पॉइंट मिल जाएंगे। एक हज़ार कैशबैक पॉइंट दस रुपए के बराबर होते हैं। और गाइज अगर आपको पेटीएम के कैशबैक पॉइंट को पेटीएम वॉलेट बैलेंस में कन्वर्ट करना नहीं आता है तो इस टॉपिक पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा, तो उस वीडियो को देखकर आप कैशबैक पॉइंट को वॉलेट बैलेंस में कन्वर्ट करना सीख सकते हैं। अब यहाँ पर हमें दूसरा प्रोमो कोड देखने को मिलेगा जो कि है वॉलेट फ्लैट फिफ्टीन। तो गाइज इस प्रोमो कोड में हमें क्या मिलेगा, अगर हम निन्यानवे रुपए या फिर इससे ज्यादा का अपना मोबाइल सिम का रिचार्ज करते हैं पेटीएम वॉलेट से, तब हमें यहाँ पर पंद्रह रुपए का तुरंत कैशबैक मिल जाएगा। तो गाइज ये जो पेटीएम के प्रोमो कोड्स होते हैं ये अलग अलग यूजर को अलग अलग हिसाब से मिलते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि मुझे wallet flat fifteen promo code मिला है, इसमें मुझे पंद्रह का कैशबैक मिलेगा। हो सकता है आपके पेटीएम के अकाउंट में वॉलेट फ्लैट फाइव हो, टेन हो या फिर फिफ्टीन हो, जितना भी अमाउंट यहाँ पर जितना भी नंबर आगे लिखा हुआ है प्रोमो कोड के लास्ट में उतना आपको कैशबैक मिल जाएगा आपके पेटीएम के वॉलेट में। तो गाइज यहाँ पर मैं जैसे ही वॉलेट फ्लैट फिफ्टीन को इस तरह से अप्लाई करूंगा तो यहाँ पर ये जो प्रोमो कोड है ये अप्लाई नहीं होगा, क्योंकि इस प्रोमो कोड का यहाँ पर मैं बेनिफिट ऑलरेडी ले चुका हूँ। इसमें लिखा हुआ है this code has been used for maximum number of times allowed, तो ये अप्लाई नहीं होगा, ये इसका बेनिफिट मैंने ऑलरेडी ले लिया है। तो आप अपने पेटीएम के नंबर पर ट्राई कीजिए, आपको जरूर कैशबैक मिलेगा। और गाइज इसी के साथ साथ काफी सारे प्रोमो कोड्स आपको यहाँ पर साइड में भी देखने को मिल जाएंगे, तो आप इनमें से कोई भी एक प्रोमो कोड अप्लाई करके देख सकते हैं, आपको कैशबैक इनमें भी मिल जाएगा। तो गाइस चलिए अब यहाँ पर मैं ऊपर वाले इस प्रोमो कोड को अप्लाई कर लेता हूँ जो कि है कम बैक वन थाउजेंड। तो इस तरह से मैंने इसको अप्लाई करा। अप्लाई करने के बाद यहाँ पर ये जो मेरा प्रोमो कोड है कम बैक वन थाउजेंड ये अप्लाई हो चुका है। अब चलिए यहाँ पर मैं अपना रिचार्ज कर लेता हूँ। तो सिंपली हमें इस तरह से पे ऑप्शन पर हमें क्लिक कर लेना है। पे करने के बाद यहाँ पर ये इस तरह से लोड लेगा और पेमेंट मेथड यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो पेटीएम का बैलेंस है वो पाँच सौ अस्सी रुपये है। तो मैं अपने एक सौ निन्यानवे रुपये का रिचार्ज अपने पेटीएम वॉलेट बैलेंस से ही कर सकता हूँ। इसी के साथ साथ हमें काफ़ी सारे अलग ऑप्शन भी देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि पेटीएम पेमेंट बैंक, यूपीआई और credit debit card, net banking. तो आप जिस भी पेमेंट मेथड से पेमेंट करना चाहें आप कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप जिस भी पेमेंट मेथड से पेमेंट करना चाहें उस पर आप इस तरह से क्लिक कर लीजिए, आप इस तरह से पेमेंट कर सकते हैं। तो मुझे अपने पेटीएम के वॉलेट बैलेंस से रिचार्ज करना है, इस तरह से मैंने टिक करा टिक ऑप्शन पर और पाँच सौ अस्सी रुपये में से एक सौ निन्यानवे रुपये कट के हमारा रिचार्ज हो जाएगा। तो सिंपली हमें इस तरह से पे कर देना है। पे करने के बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं जो मेरा मोबाइल सिम का रिचार्ज है वो यहाँ पर हो रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से टिक लग चुका है। पेटीएम वॉलेट में से एक सौ निन्यानवे रुपये का अमाउंट कट चुका है, डिडक्ट हो चुका है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर की साइड लिखा हुआ है रिचार्ज सक्सेसफुल और यहाँ पर पेटीएम के वॉलेट से वन नाइनटी नाइन रुपीज पे हो चुके हैं। अब यहाँ पर नीचे की साइड लिखा हुआ है कैशबैक, तो यहाँ पर मैं कैशबैक ऑप्शन पर मैं क्लिक कर लेता हूँ और एक स्क्रैच कार्ड मिला है तो हम इसको स्क्रैच करके देख लेते हैं।
अब गाइज यहाँ पर आप मेरा पेटीएम का वॉलेट बैलेंस देख सकते हैं, तीन सौ इक्यासी रुपये यहाँ पर रह गया है। एक सौ निन्यानवे रुपये का यहाँ पर मैंने अपने paytm app से अपने मोबाइल सिम का रिचार्ज मैंने कर लिया, तो तीन सौ इक्यासी रुपये मेरा लेफ्ट बैलेंस रह गया है। अब गाइज ये जो हमारा पेटीएम का वॉलेट बैलेंस है, इससे आगे हम कोई भी रिचार्ज या फिर बिल पेमेंट कर सकते हैं, या फिर गाइज अगर हम अपने पेटीएम के वॉलेट बैलेंस को बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करना चाहें बिना किसी एक्स्ट्रा चार्ज के और बिना किसी कन्वीनियंस फीस के, तो इस टॉपिक पर हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा। तो इस वॉलेट बैलेंस को हम अपने बैंक में भी ट्रांसफर कर सकते हैं। तो गाइज इसी तरीके से आप भी बड़ी आसानी से आप अपने पेटीएम वॉलेट से किसी भी सिम का आप यहाँ पर रिचार्ज कर सकते हैं और कैशबैक पा सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पर आप जरूर क्लिक कर लेना। Thank you.